नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह को कल दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में बड़ा झटका लगा, जहां एक ओर संजय सिंह की न्यायिक हिरासत को बढ़ाने का कोर्ट ने फैसला सुनाया तो कोर्ट के फैसले से नाराज आप कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। आप कार्यकर्ताओं का विरोध प्रदर्शन संजय सिंह की रिहाई की मांग को लेकर है। दरअसल दिल्ली शराब घोटाले में संजय सिंह न्यायिक हिरासत में है। उनकी हिरासत खत्म हो रही थी बीते 27 अक्टूबर को, जिसके बाद राउज एवेन्यू कोर्ट में उन्हें पेश किया गया। कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत को अब 10 नवंबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है। कोर्ट के इस फैसले पर अब आम आदमी पार्टी अपनी नाराजगी को जाहिर करती हुई नजर आ रही है। तो वहीं आपको बता दें कि संजय सिंह ने कोर्ट के इस फैसले के बाद मीडिया में सीधे-सीधे ये बयान दिया कि अडानी मामलों की जांच कब होगी। इसी के साथ उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक भ्रष्ट नेता हैं। दरअसल आपको बता दें, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में मुख्य आरोपी से सरकारी गवाह बने दिनेश अरोड़ा ने बयान दिया है कि संजय सिंह ने बयासी लाख रुपए का चंदा इकट्ठा करने के लिए दिनेश अरोड़ा से कहा था और साथ ही संजय सिंह ने ही मनीष सिसोदिया को दिनेश अरोड़ा से मिलवाया था। दावा किया जा रहा है कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सरकारी खजाने से डेढ़ सौ करोड़ का नुकसान हुआ है। इस मामले में मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और सत्येंद्र जैन का नाम सामने आया है। हालांकि चार्जशीट में राघव चड्ढा का नाम भी है, लेकिन राघव चड्ढा को ईडी ने आरोपी नहीं बनाया है। अब देखना होगा 10 नवंबर को आखिरकार कोर्ट का क्या बड़ा फैसला निकलकर सामने आता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप सभी देखते रहिए NEXT9NEWS।